हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बाल मुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanXp। तो फ्रेंड्स, आज के इस टेस्ट में भी हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप इस टेस्ट को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और जिनका भी एग्जाम दिसंबर में होने वाला है, आप सभी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस देखते रहिए। अगस्त 2019 के बाद से जितने भी वीडियोस हमने अपलोड किए हैं, सभी में आपको ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे बेस्ड क्वेश्चंस मिलेंगे। तो आप किसी भी मंथ के वीडियोस को फॉलो कर सकते हैं, सभी में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। और ट्रिपल सी का नया सिलेबस अगस्त 2019 में लागू हुआ था और आने वाले कई सालों तक ये सेम सिलेबस रहेगा। तो 20 और 21 के लिए कोई अलग-अलग सिलेबस नहीं है। अगर आप जनवरी 2021 के ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए भी सेम सिलेबस होगा, आप सेम प्लेलिस्ट के वीडियोस को फॉलो कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम से भी प्रैक्टिस करते रहिए, यहाँ भी आपको ट्रिपल सी न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो I hope आप सब रेडी होंगे। तो देखते हैं आज का सबसे पहला question, what is the full form of T I F F? ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। तो टी आई एफ एफ एक इमेज फाइल फॉर्मेट होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, tagged image file format. Popular question है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। और अगला क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे अधिक डेटा किसके द्वारा एकत्र किया जाता है? गूगल, फेसबुक, टेलीग्राम या फिर व्हाट्सएप? तो पूरे वर्ल्ड में गूगल के द्वारा सबसे ज्यादा डेटा कलेक्ट किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इस सीरीज के जितने भी क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे हैं, सभी क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए हैं। अक्टूबर, सितंबर और नवंबर के ट्रिपल सी एग्जाम से रिलेटेड ये क्वेश्चन है जिनको हम इस सीरीज में डिस्कस कर रहे हैं। और अगला क्वेश्चन है, आरपीए का पूर्ण रूप क्या है? ये भी काफी पॉपुलर क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, robotic process automation. याद रखिएगा, काफी पॉपुलर क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन जो कि काफी इंटरेस्टिंग है, यदि A one comma A two comma A three comma A four और ए फाइव का मान क्रमशः five comma zero comma zero point zero comma five और जीरो हो तो सेल सी सिक्स में काउंट ए वन कॉलम ए फाइव का मान क्या होगा? तो काउंट और काउंट ए दो ऐसे फंक्शंस होते हैं जो वैल्यूज को काउंट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। काउंट फंक्शन सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करता है, जबकि count A function alpha numeric values को काउंट करता है। मींस नंबर्स के साथ साथ में ये अल्फाबेट्स को भी काउंट करता है। तो यहाँ पे सिर्फ काउंट फंक्शन अप्लाई किया गया। अगर हम नंबर्स की बात करें तो ये सभी न्यूमेरिक वैल्यूज हैं, इवन जीरो या फिर जीरो पॉइंट जीरो ये भी न्यूमेरिक वैल्यूज में आता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फाइव। और अगला क्वेश्चन है, उपयोगकर्ता आईडी, नाम और पासवर्ड के सत्यापन की प्रक्रिया को के रूप में जाना जाता है? प्रमाणीकरण, प्राधिकरण, login, sign in. The process of verification of a user ID, name and password is known as.
ऑथेंटिकेशन, ऑथराइजेशन, लॉगिन या फिर साइन इन। और पिछले कुछ दिनों से जितने भी वीडियोस हमने अपलोड किए हैं सभी में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चंस मिल जाएंगे, क्योंकि आप में से बहुत से लोगों की डिमांड थी कि सर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन डिस्कस कीजिए। ट्रिपल सी एग्जाम में इसी तरह से आपको एक साथ दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चंस दिखाई पड़ेंगे, आपको अलग से लैंग्वेज सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं होगी। ऊपर ऑप्शन दिए गए होंगे ए बी सी डी, जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट रखता है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। और ट्रिपल सी एग्जाम में किसी भी प्रकार की कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। टोटल 100 क्वेश्चंस आते हैं, एमसीक्यूज और ट्रू फॉल्स कितने कितने होंगे ये फिक्स नहीं होता है। हालांकि जब से ट्रिपल सी का नया सिलेबस लागू हुआ है इस बार फिक्स नहीं है कितने ट्रू फॉल्स आएंगे। कई बार 10 से 15 ट्रू फॉल्स रहते हैं, कई बार 5 से 6 ट्रू फॉल्स रहते हैं और कई बार 30 से 35 ट्रू फॉल्स रहते हैं। लेकिन अब जो ट्रू फॉल्स की क्वांटिटी है वो बहुत कम रहती है एग्जाम में। तो कई लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं सर ट्रू फॉल्स के कितने क्वेश्चंस आएंगे, तो प्लीज आप स्टडी पे फोकस कीजिए, कितने ट्रू फॉल्स आएंगे कितने एमसीक्यूज आएंगे उस पर आप फोकस मत कीजिए, क्योंकि कुछ लोग ट्रिक के भरोसे ट्रिपल सी का एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं। तो आप सभी के लिए सजेशन है आप स्टडी कीजिए, आराम से एक बार में आप ट्रिपल सी का एग्जाम क्वालिफाई कर पाएंगे। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑथेंटिकेशन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में नेविगेटर की शॉर्टकट कुंजी क्या है? अब ये नेविगेटर क्या होता है इसको भी आप देख लीजिए। राइटर, इंप्रेस, कैल्क, इन तीनों में नेविगेटर होता है। ये ऑप्शन मिलेगा आपको व्यू मेन्यू के अंदर। अगर आप यहाँ पे जाते हैं तो देखिए यहाँ पे नेविगेटर दिया गया है, control plus F plus F five. यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो एक अलग से नेविगेटर आता है। आप यहाँ से किसी भी स्लाइड पे डायरेक्ट जा सकते हैं, मूव कर सकते हैं। तो ये होता है नेविगेटर। और ये कैल्क, इंप्रेस, राइटर इन तीनों में होता है, तीनों में सेम शॉर्टकट की होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, control plus F plus F five. और अगला क्वेश्चन है विंडोज 10 में कौन सा इनबिल्ड ब्राउजर है? क्रोम, मोजिला, एज या फिर ओपेरा। अब इस क्वेश्चन को एक और तरह से पूछा जाता है, विंडो 10 के साथ इनमें से किस ब्राउजर को लॉन्च किया गया है? तो विंडो 10 के साथ पहली बार माइक्रोसॉफ्ट ने एड्स नाम के एक ब्राउजर को लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये विंडो 10 का इनबिल्ड ब्राउजर है। और अगला क्वेश्चन है मेघदूत है। ये क्वेश्चन नवंबर ट्रिपल सी एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है। सेम क्वेश्चन है, सेम ऑप्शन के साथ पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, किसानों के लिए मोबाइल एप्लीकेशन। अब ये वेदर फोरकास्टिंग से रिलेटेड जो अपडेट्स होते हैं उसके लिए मेघदूत नाम का एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, जिसमें स्पेशली किसानों को ध्यान में रखते हुए उनको वेदर फोरकास्टिंग की डिटेल्स दी प्रोवाइड की जाती है इस एप्लीकेशन के माध्यम से। तो ये भी एक पॉपुलर क्वेश्चन है। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। लिब्रे ऑफिस में संक्रमण मीन्स जिसको बोलते हैं ट्रांजिशन का प्रभाव नहीं है।
तो डिसॉल्व, फेड, फ्लाई इन, ये तीनों ट्रांजिशंस के टाइप्स होते हैं या इफेक्ट्स होते हैं, जबकि अगर हम डायगोनल ब्लिंक्स की बात करें तो ये ट्रांजिशन इफेक्ट नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। लिब्रे ऑफिस 4.0.3 में कितनी भाषाएं समर्थित हैं? 70, 80, 75 या फिर 40? ये क्वेश्चन भी काफी पॉपुलर है, पिछले कई महीनों से लगातार पूछा जा रहा है, सेम ऑप्शंस के साथ ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो लिब्रे ऑफिस 4.0.3 की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 40। टोटल जो सपोर्टेड लैंग्वेज हैं वो है इस वर्जन के लिए 40। वर्तमान में अगर हम बात करें तो लिब्रे ऑफिस का जो करंट वर्जन चल रहा है वो 6.0.3 चल रहा है, और 6.0.3 से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये 150 अलग अलग लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। याद रखिएगा जो नया वर्जन है वो 6.0.3 है, ये अप टू 150 लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इस वर्जन का नाम दिया जा सकता है और पूछा जा सकता है लिब्रे ऑफिस का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है, तो ये है लिब्रे ऑफिस 6.0.3 जो कि लेटेस्ट वर्जन है। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, एक पिक्सल है एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो चित्र बनाता है या द्वितीयक मेमोरी में संग्रहित चित्र, एक तस्वीर का सबसे छोटा हिस्सा, इनमें से कोई नहीं। तो पिक्सल की अगर हम बात करें तो हमारे डिस्प्ले यूनिट का सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक तस्वीर का सबसे छोटा हिस्सा, डिस्प्ले यूनिट या किसी इमेज या वीडियो का सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट जिसको हम बोलते हैं पिक्सल। और अगला क्वेश्चन है, क्रिप्टोग्राफी में सिफर क्या है? ये सभी 100% जेन्युइन क्वेश्चंस हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए हैं। शायद ही इस तरह के कहीं क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इनमें से बहुत से ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो same to same with same options के साथ आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन एल्गोरिथम के संयोजन या कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं क्रिप्टोग्राफी में सिफर। अब यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिफर टेक्स्ट क्या है। सिफर टेक्स्ट जो हमारा प्लेन टेक्स्ट होता है, जैसे यहाँ पे कोई मैसेज लिखा गया है क्रिप्टोग्राफी में सिफर क्या है। अब हम इसको लैंग्वेज किसी एक दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर देते हैं, इसको किसी दूसरे कोड वर्ड में लिख देते हैं तो क्या बन जाएगा, सिफर टेक्स्ट बन जाएगा। और यहाँ पे जैसे ये मैसेज लिखा हुआ ये क्या है, प्लेन टेक्स्ट है। इसको अगर हम किसी कोड वर्ड में लिख देंगे तो सिफर टेक्स्ट बनेगा। तो इंक्रिप्शन एक प्रोसेस होता है जो प्लेन टेक्स्ट मींस इस मैसेज को किसी दूसरे कोड वर्ड में लिखने की प्रोसेस को बोलते हैं इंक्रिप्शन, और उस कोड को वापस इस मैसेज में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को बोलते हैं डिक्रिप्शन। तो याद रखिए यहां से भी कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। प्लेन टेक्स्ट को सिफर टेक्स्ट में बदलने की प्रोसेस को बोलते हैं इंक्रिप्शन। इस पे बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जा चुके हैं। और अगला क्वेश्चन है, चौथी पीढ़ी की भाषा है स्ट्रक्चरल, सिंबॉलिक, नॉन फंक्शनल या फिर ऑल ऑफ द अबव।
तो फोर्थ जनरेशन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो थी वो स्ट्रक्चरल थी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, संरचनात्मक। याद रखिएगा, ये भी काफी पॉपुलर क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है, साइड बार के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो अगर आपको साइड बार नहीं पता है तो सबसे पहले आप देख लीजिए साइड बार क्या होता है। वापस हम जाएंगे यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ये जो ऑप्शन आ रहा है ये होता है साइड बार। इसको आप यहाँ पे क्लिक करके साइड बार ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप व्यू मेन्यू पे जाके भी आप इसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे साइड बार का ऑप्शन दिया गया, अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से हाइड हो गया। वापस हम चाहें तो इस साइड बार को वापस ला सकते हैं और इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे साइड बार आपका आ जाएगा, ये साइड बार आ जाएगा। तो इसको इनेबल या डिसेबल करने की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एफ फाइव। ये राइटर, कैल्क, इंप्रेस इन तीनों में सेम शॉर्टकट की होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, साइड बार। अब यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लिब्रे ऑफिस राइटर या कैल्क या इंप्रेस में साइड बार किस तरफ होता है? तो ये विंडो के राइट हैंड साइड में होता है साइड बार। और अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में आप एक लिब्रे ऑफिस कैल्क स्प्रेडशीट में सेल जी सेवन पर हैं, कीबोर्ड की होम कुंजी दबाने के बाद आप निम्न में से किसमें होंगे? लॉजिकल क्वेश्चन है, देखते हैं आप में से कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे। ये सभी 100% जेन्युइन क्वेश्चंस हैं, सेम इसी तरह से ये क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में सेम ऑप्शंस के साथ पूछा गया है। बताइए, अगर आप किसी एक पार्टिकुलर सेल पे हैं, जैसे जी सेवन पे हैं और आप होम की प्रेस करते हैं तो आप इनमें से किस सेल में होंगे? तो इसको हम प्रैक्टिकल के साथ देखते हैं। जैसे हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, कैल्क ओपन कर लेते हैं। कैल्क को हम स्प्रेडशीट के नाम से भी जानते हैं। हम यहाँ पे जी सेवन पे हैं तो जी सेवन पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। हम देखिए जी सेवन है और इसका एड्रेस आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये होता है नेम बॉक्स, यहाँ पे हर एक सेल का एड्रेस दिखाई पड़ता है। अब अगर हम यहाँ पे होम की प्रेस करते हैं तो कहाँ पे जाएंगे? होम की प्रेस करते हैं हम ए सेवन पे जा रहे हैं, मीन्स उसी सेम रो में रहेंगे, यहाँ पे थे इस जगह पे, और सेम रो में हम पहली सेल पे पहुंच जाएंगे, मीन्स पहले कॉलम पे पहुंच जाएंगे, उस रो के पहले कॉलम पे हम पहुंचेंगे। और अगर हम यहाँ पे हैं और इसके साथ में कंट्रोल होम प्रेस करते हैं तो सबसे पहली सेल पे पहुंच जाएंगे जो कि होती है ए वन। तो याद रखिए होम से क्या होता है, सेम रो के पहले कॉलम पे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए सेवन। और अगला क्वेश्चन है, कैश मेमोरी किन किन के बीच स्थित होती है? इस क्वेश्चन को भी कई अलग-अलग तरह से पूछा जाता है।
कई बार पूछा जाता है कैश मेमोरी कहाँ पर होती है, कैश मेमोरी किससे बनी होती है, और इस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के पूछा गया है। तो कैश मेमोरी एस रैम से बनी होती है और कैश मेमोरी की स्पीड जो हमारी सेकेंडरी मेमोरी होती है उससे ज़्यादा होती है और प्राइमरी मेमोरी से भी ज़्यादा होती है। तो कैश मेमोरी हमेशा कहाँ पे होती है? प्रोसेसर और मेन मेमोरी के बीच में होती है और कैश मेमोरी एक बफर का काम करती है। जब भी प्रोसेसर को कोई डेटा चाहिए सबसे पहले वो कैश मेमोरी में सर्च करता है। अगर वो डेटा वहाँ पे अवेलेबल नहीं है देन उस डेटा को मेन मेमोरी में सर्च किया जाएगा। अगर वो डेटा मेन मेमोरी में अवेलेबल है तो उस डेटा को पहले कैश मेमोरी में ट्रांसफर किया जाएगा, फिर प्रोसेसर वहां से उस डेटा को रीड करता है। तो कैश मेमोरी प्रोसेसर और मेन मेमोरी के बीच में काम करती है। कैश मेमोरी एस रैम से बनी होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रोसेसर और रैम के बीच में कैश मेमोरी होती है। और अगला क्वेश्चन है, डेबिट कार्ड से केवल नगद पैसे निकाल सकते हैं। तो डेबिट कार्ड को हम एटीएम कार्ड के नाम से भी जानते हैं। इसको हम ऑनलाइन शॉपिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर पॉस मशीन पे स्वैप के माध्यम से भी हम पेमेंट कर सकते हैं, या फिर हम चाहें तो एटीएम में कैश निकालने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। और अगला क्वेश्चन है, आरटीजीएस अधिकतम फंड ट्रांसफर शुल्क कितना है? 25, 35, 40 या फिर 55। तो आरटीजीएस का फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। इसके माध्यम से मिनिमम दो लाख रुपए, अपर कोई इसकी लिमिट नहीं होती, मिनिमम लिमिट होती है दो लाख या दो लाख से ऊपर के अमाउंट को आरटीजीएस के माध्यम से भेजा जा सकता है। अब यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन शुल्क लगता है वो आरटीजीएस में मैक्सिमम जो ट्रांजैक्शन शुल्क है वो होता है 55 रुपीज। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, पोर्ट 80 किसके द्वारा प्रयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, HTTP port number 80 का इस्तेमाल करता है। अब यहां से एक क्वेश्चन और बनता है, एचटीटीपीएस किस पोर्ट नंबर पे काम करता है? तो याद रखिए 443, 443 पोर्ट नंबर पे काम करता है। जबकि एफटीपी की बात करें तो ये पोर्ट नंबर 21 पे काम करता है। इन तीनों के पोर्ट नंबर के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, प्रोडक्ट टू कॉमा सम फाइव कॉमा सेवन का मान क्या होगा? ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, लगातार कई महीनों से कंटिन्यू सेम इसी तरह से पूछा जाता है। कई बार यहाँ पे सम की जगह पे प्रोडक्ट कर दिया जाता है, प्रोडक्ट की जगह पे सम कर दिया जाता है, वैल्यूज लगभग सेम होते हैं। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए नेस्टेड फंक्शन का इस्तेमाल किया गया है। नेस्टेड फंक्शन में सबसे पहले इनर फंक्शन एग्जीक्यूट होता है, उसके बाद आउटर फंक्शन होता है। तो नेस्टेड में क्या है, सम, हम अगर सम करते हैं तो यहाँ पे ये आएगा 12, और प्रोडक्ट क्या करता है, मल्टीप्लाई करता है। तो 12 को अगर आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 24। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 24।
और अगला क्वेश्चन है, मेघदूत मुफ्त में उपलब्ध है। तो मेघदूत एक ऐसा ऐप है जो किसानों के लिए डेवलप किया गया है, वेदर फोरकास्टिंग से रिलेटेड जो अपडेट्स होते हैं उनको देने के लिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। ये सेम क्वेश्चन इसी तरह से ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए हैं। और अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर प्रणाली कितने घटकों में कार्य करती है? तो बेसिकली इस क्वेश्चन में पूछा गया है कंप्यूटर में कितने मेन कंपोनेंट्स होते हैं, टू, थ्री, फोर या फिर फाइव। तो कंप्यूटर के अगर हम मुख्य कंपोनेंट की बात करें तो एक होता है प्रोसेसिंग यूनिट, इनपुट आउटपुट, ये दूसरा यूनिट हो जाएगा, और मेमोरी। तीन मुख्य कंपोनेंट या घटक होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी थ्री। और अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किस लिए किया जाता है? लिब्रे ऑफिस बंद करने के लिए, राइटर बंद करने के लिए, राइटर में शब्द गिनने के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का इस्तेमाल किया जाता है राइटर, कैल्क या इंप्रेस को क्लोज करने के लिए। अगर आप लिब्रे ऑफिस को बंद करना चाहते हैं, जैसे कि पहला ऑप्शन दिया गया, तो इसके लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस क्यू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राइटर बंद करने के लिए कंट्रोल प्लस डब्ल्यू शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है। अब इस क्वेश्चन को एक और तरह से पूछा जाता है, राइटर को बंद करने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है? तो वहां पे ऑप्शन होगा कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। और अगला क्वेश्चन है, कार्य के आधार पर कीबोर्ड के विपरीत कौन है? सिंपल सा क्वेश्चन है, देखते हैं आप में से कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे। तो डेली हम आठ बजे इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो अगर आपने आज पहली बार हमें ज्वाइन किया है तो आप कल भी हमारे साथ इसी तरह से अपने एग्जाम की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और जिनका भी एग्जाम जनवरी 2021 में होने वाला है, सेम सिलेबस रहेगा। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। आप सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट कीजिए और उसके बाद आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मॉनिटर। अब ये मॉनिटर कैसे होगा? कीबोर्ड क्या एक इनपुट डिवाइस है, माउस भी एक इनपुट है, जॉयस्टिक भी एक इनपुट डिवाइस है, लाइट पेन भी एक इनपुट डिवाइस है, जबकि मॉनिटर क्या है, आउटपुट। तो ये विपरीत हो जाएगा। तो अब आइए देखते हैं आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन। लाइनक्स कर्नल द्वारा शुरू की गई पहली प्रक्रिया कौन सी है? तो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में कर्नल एक कोर कंपोनेंट होता है और इसके द्वारा सबसे पहली जो प्रक्रिया या प्रोसेस स्टार्ट किया जाता है उसको बोलते हैं इनिट प्रोसेस, जिसकी प्रोसेस आईडी होती है जीरो। तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है इनिट प्रोसेस की प्रोसेस आईडी क्या है, तो प्रोसेस आईडी होती है जीरो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लाइनक्स कर्नल द्वारा जो सबसे पहली प्रोसेस स्टार्ट की जाती है, लॉन्च की जाती है, वो होती है इनिट प्रोसेस।
तो ये था आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन। अब टाइम हो गया है प्रीवियस टेस्ट में पूछे गए क्वेश्चंस के राइट आंसर बताने का। तो काफी लोगों ने इन क्वेश्चंस के राइट आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट किए हैं। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हम लास्ट में देते हैं जो कि काफी पॉपुलर हैं, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन था, लिब्रेऑफिस कैल्क के किस मेन्यू में मर्ज सेल कमांड होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉर्मेट ऑप्शन या फॉर्मेट मेन्यू। अगला क्वेश्चन था, लिब्रेऑफिस कैल्क के किस मेन्यू में इंसर्ट सेल का विकल्प होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सीट। हालांकि कई लोगों ने कमेंट सेक्शन में इंसर्ट मेन्यू कमेंट किया था। और अगला क्वेश्चन था, लिब्रेऑफिस कैल्क में अधिकतम जूम क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 400। जबकि अगर हम राइटर में मैक्सिमम जूम की बात करें तो ये होता है 600%, और अगर इंप्रेस में अधिकतम जूम की बात करें तो ये होता है 3000%। और अगला क्वेश्चन था, हैंडआउट में हेडर या फुटर जोड़ने के लिए निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हैंडआउट मास्टर। अगर आप हैंडआउट मास्टर में हैंडआउट में हेडर या फुटर जोड़ना चाहते हैं तो आप हैंडआउट मास्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन था, जेफरी बेजोस ने किस प्रसिद्ध वेबसाइट को विकसित किया? कई बार यहां से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, अमेज़न के संस्थापक कौन है? तो जेफरी बेजोस है। याद रखिए, इस क्वेश्चन को भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है अमेज़न। तो काफी लोगों ने इन क्वेश्चंस के राइट आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट किए थे। तो उम्मीद करते हैं आज के क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करेंगे। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, लिब्रेऑफिस में टिप्पणी मींस कमेंट विकल्प किस मेन्यू में होता है? और अगला क्वेश्चन है, लिब्रेऑफिस इंप्रेस में न्यूनतम जूम क्या है? और अगला क्वेश्चन है, पैन कार्ड में कितनी संख्याएं होती हैं? और अगला क्वेश्चन है, क्या आप इंटरनेट बैंकिंग में आप अपने डेबिट कार्ड का पिन बदल सकते हैं? तो एस या नो में इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, मिनी कंप्यूटर और माइक्रो कंप्यूटर किस पीढ़ी के कंप्यूटर हैं? ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आप इनका एक स्नैपशॉट ले लीजिए और इन क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या होंगे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। ओके, तो उम्मीद करते हैं आज की इस क्लास में काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ये कुछ ई बुक्स हैं जो कि हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे अवेलेबल है। ये काफी इंपॉर्टेंट कंटेंट आपको इन ई बुक्स के अंदर मिलेगा। तो अगर आप वीडियोस के साथ साथ ई बुक से भी रीडिंग करना चाहते हैं, स्टडी करना चाहते हैं, तो आप इन ई बुक्स को ले सकते हैं। इन सभी ई बुक्स का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, तो डायरेक्ट आप यहाँ से भी ले सकते हैं। और इसके साथ साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक्स मिल जाएंगे, तो आप सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के वीडियोस देखते रहिए। आप एक बार में ट्रिपल सी एग्जाम आराम से घर बैठे क्वालिफाई कर सकते हैं, बस आपको थोड़ी सी एक मेहनत करनी है। और अगर कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें कहीं भी कमेंट करके पूछ सकते हैं, किसी भी वीडियो में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप चाहें तो हमें व्हाट्सएप पे ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप हमें इंस्टा पे ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर हमें फेसबुक पे ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी जगह आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। इंस्टा, फेसबुक और व्हाट्सएप की डिटेल स्क्रीन पे है, आप चाहे तो इसे नोट डाउन कर सकते हैं। और इसी तरह के क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं।
यहाँ पे हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं ये सभी क्वेश्चंस हमारी वेबसाइट पे भी अपलोड होते रहते हैं, तो जब भी आपको टाइम मिलता है यहाँ से भी आप प्रैक्टिस करते रहिए। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली ऑनलाइन क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.